Hi everyone, welcome back to my channel. तो आप में से जो भी हिस्ट्री ऑनर्स वाले स्टूडेंट हैं उनका ट्वेंटी फोर्थ को BHIC 102 का पेपर है। एक्चुअली मेरा भी पेपर है। तो मैंने प्रीवियसली दो चैप्टर्स उसके अपलोड किए थे, एक ब्रॉन्ज एज के और दूसरे आ, शायद इजिप्शियन सिविलाइजेशन के। बट क्योंकि मेरे चैनल में ज़्यादातर बीसीए वाले बच्चे हैं इसलिए मैंने फिर कंटिन्यू नहीं किया था उसे। बट अभी कुछ लोगों का कमेंट था कि इस चैप्टर को मैं पूरा कर दूँ, लाइक पूरे सब्जेक्ट को। तो मैं यहाँ पे बता देती हूँ कि मैं लाइन बाय लाइन आपको नहीं पढ़ाऊँगी, बट हाँ चैप्टर थोड़ा बहुत मैं समझा देती हूँ आपको, ओवरऑल एक लुक दे देती हूँ और साथ में ये बता देती हूँ कि आपको कौन सी चीज़ें पढ़नी है इन चैप्टर्स से और कौन सी चीज़ों को स्किप कर देना है। लाइक सबसे पहले थीम वन के unit 1 पे हम मतलब थीम वन के unit 1 पे फोकस कर रहे हैं, जो कि आपका Pre-history and sources है। तो इसमें लाइक पढ़ने के लिए कुछ ही चीज़ें हैं। आप इसके जब स्ट्रक्चर को देखोगे तो यहाँ पे आपको लाइक Pre-history मिलेगा, branches of knowledge on pre-history मिलेगा, एंड इंट्रोडक्शन टू आर्कियोलॉजी है, then archaeological research है, डेटिंग मेथड्स वगैरह है। तो इसमें नॉर्मली आपको सबसे पहले जानना है Pre-history क्या होता है। तो Pre-history रफ में अगर आप देखोगे तो वैसा टाइम जहाँ पर आ, कोई भी लाइक कम्युनिकेशन नहीं था, कोई भी लैंग्वेज नहीं एग्जिस्ट करती थी, आदमी लिख नहीं सकते थे, बोल नहीं सकते थे, बिल्कुल ही जब एनिमल से हम मिलते जुलते थे उस वक्त के जो हिस्ट्री है उसे हम कहते हैं Pre-history। और प्रोटो हिस्ट्री जो होती है, लाइक मैं एग्जांपल देती हूँ कि मान लो एक ट्राइब है, वो इलिटरेट ट्राइब है, मतलब वो पढ़ी लिखी नहीं है, उसे पढ़ना लिखना नहीं आता है ट्राइब को, लेकिन उस ट्राइब के बारे में एक कोई किंगडम है, वहाँ के जो आपके हिस्टोरियंस वगैरह हैं वो लोग उनके बारे में लिखते हैं। तो ये जो इंक्लूड होता है वो प्रोटो हिस्ट्री में होता है, मतलब एक इलिटरेट पर्सन के बारे में एक लिटरेट पर्सन कुछ लिख रहा है, तो ये आपकी प्रोटो हिस्ट्री हो गई। तो Pre-history और प्रोटो हिस्ट्री दोनों का आप डेफिनेशन देख लेना, दोनों क्या होता है, इसमें लिखा हुआ भी है what is pre-history and all. तो इन चीज़ों को थोड़ा सा पढ़ लेना। इस ब्रांचेस की बात करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आर्कियोलॉजी आएगा। आर्कियोलॉजी, आर्कियोलॉजिस्ट का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा, जो पुरानी चीज़ों को ज़मीन के अंदर से कोड़ करके या फिर समुंदर से निकाल करके जो भी फॉसिल फ्यूल्स हैं उनसे एविडेंसेस कलेक्ट करते हैं और जो हिस्ट्री है उसे क्रिएट करते हैं। तो बस यहाँ पे सिंपली आपको आर्कियोलॉजी को समझना है, आर्कियोलॉजी होता क्या है। तो आर्टिफैक्ट एक पॉइंट यहाँ पे याद रखना, आर्टिफैक्ट मतलब होता है इंसान के द्वारा बनाई गई कोई भी चीज़। जैसे मान लो कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में लोग पोट्रीज यूज़ करते थे, किसी तरह का बर्तन यूज़ करते थे, तो वो सारी चीज़ें जब अभी हम ज़मीन के अंदर से कोड़ के निकाल रहे हैं तो वो एक तरह से आर्टिफैक्ट हो गया जिसके थ्रू हम एविडेंसेस कलेक्ट करेंगे हिस्ट्री को क्रिएट करने के लिए।
तो आप इसका एक सिंपल सा डेफिनेशन लिख देना कि आर्कियोलॉजी होता क्या है। देन स्क्रॉल कर लेना यहाँ पे वही आर्टिफैक्ट के बारे में मैंने बताया, like crude and finely made tools of stone, durable pot, bones, हड्डी वगैरह जो भी मिलते थे वो सारी चीज़ें ये देख लो आप, पिक्चर्स भी दी हुई हैं। पेंटिंग भी एक तरह का आर्टिफैक्ट हो गया आपका। आ, मैं यहाँ पे इंग्लिश हिंदी दोनों मिक्स सॉरी मैं इंग्लिश हिंदी दोनों को मिक्स करके बता रही हूँ, तो आप में से जो भी हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं वो हिंदी वाले पीडीएफ से पढ़ लेना और इंग्लिश मीडियम वाले जो है वो इंग्लिश मीडियम से पढ़ लेना। मेनली इस चैप्टर में आपको अभी सबसे पहले Pre-history समझना है क्या है, उसका डेफिनेशन देख लेना, प्रोटो हिस्ट्री का डेफिनेशन देख लेना, देन आर्टिफैक्ट समझ लेना जो आर्कियोलॉजी में यूज़ होता है, आर्कियोलॉजी है क्या, और स्टेप्स, स्टेप्स को ज़रूर से देख लेना। ओवरऑल बस ऊपर से एक लुक ले लो कि स्टेप्स क्या क्या है आर्कियोलॉजिकल एक्सप्लोरेशन में। तो सबसे पहले रिसर्च, किसी एक प्लेस को हम सेलेक्ट करते हैं, उसके अराउंड हम रिसर्च करते हैं कि हाँ ये प्लेस सही है, यहाँ पे हमें खुदाई करनी चाहिए। फिर लैंड रिकॉग्निजेंस, मतलब वहाँ पे जा कर के हम उस लैंड का पूरा जायज़ा लेते हैं कि क्या लैंड है, कैसा है, मतलब पथरीला है या फिर समुंदर किनारे है, जंगल में है, कहाँ है, उसका हम लैंड सॉरी रिकॉग्निजेंस जो है वो देखते हैं। देन फिर आता है टेस्ट पीटिंग, वहाँ पे जो जो भी एक्सकावेटर्स वगैरह होते हैं वो लोग जाके देखते हैं कहाँ पर हमें खुदाई करनी चाहिए, कहाँ से हमें ज़्यादा आर्टिफैक्ट मिलेंगे। उसके बाद जो है वो फुल एक्सकावेशन होता है, मतलब पूरी तरह से वहाँ पे खुदाई होना शुरू होता है। पहले पूरा अरेंजमेंट हो गया कि हाँ इस जगह के इस प्लेस पर हमें खुदाई करना है, इस प्लेस के इस पॉइंट पर हमें ज़्यादा आर्टिफैक्ट मिलेगा, वहाँ पे पूरा एक्सकावेशन जो है वो शुरू होता है। उसके बाद जो भी कुछ हड्डियाँ मिलती हैं या फिर पोट्री मिलती है, कुछ भी मिलता है, उसे हम वहाँ पे लैब में भेज देते हैं। वहाँ पे आता है आपका रिकंस्ट्रक्शन एंड कैटलॉगिंग। अब रिकंस्ट्रक्शन मतलब कुछ टूटी फूटी चीज़ें आपको मिली है तो उसे आप किसी तरह से जोड़ने का लाइक कोशिश करोगे कि उसे जोड़ करके बना लिया जाए जैसा वो था। देन उसके एनालिसिस होता है, मतलब पूरी स्टडी की जाती है उसके ऊपर। लाइक एग्जांपल पोट्री मिली है आपको, तो वो जो पोट्री है वो किस मिट्टी से बनी है, बेक्ड है कि नहीं है, उस पर पेंटिंग की गई है या नहीं, उसको क्या रखने के लिए यूज़ किया करता था, ये सारी एनालिसिस होती है। देन रिपोर्टिंग, पूरी रिपोर्ट तैयार होती है उसकी, और फिर उस जो आर्टिफैक्ट को, उस पोट्री को हम म्यूज़ियम वगैरह में रख देते हैं। तो ये स्टेप्स हो गए आपके, इन्हें आप याद कर लेना कि आर्कियोलॉजी में कौन-कौन से स्टेप होते हैं। अब यहाँ पे आर्कियोलॉजी मेथड्स, बहुत सारे मेथड्स को यूज़ किया जाता है। इसको बस नाम याद कर लो, इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जैसे एक एरियल फोटोग्राफी, फॉर एग्जांपल आप हेलीकॉप्टर से ऊपर से कैमरे से या ड्रोन से किसी एरिया का पूरा शूट ले रहे हो, देखना चाह रहे हो कि कहाँ पे हमें कोई एविडेंस मिलते हैं या नहीं, और अगर कुछ मिल जाता है तो फिर वहाँ पे उसको जो है आर्कियोलॉजिस्ट जाके खुदाई करते हैं। तो पहला हो गया एरियल, मतलब ऊपर हवा से वहाँ पे फ़ोटो खींचना, फॉर एग्जांपल बेस्ट है कि ड्रोन के मेथड से। फिर आता है अंडर वाटर प्रोस्पेक्शन या मरीन आर्कियोलॉजी। मरीन का मतलब होता है पानी, समुंदर के अंदर, तो कई बार समुंदर के अंदर भी आर्कियोलॉजिस्ट जाके खोजबीन करते हैं। लाइक ये आप एग्जांपल देख सकते हो, किसी एक ब्रिटिश स्टील कार्गो शिप का वो हैंडल उनको मिला है। मैग्नेटिक सर्वे, ये सारे डिवाइसेस हैं, मैग्नेटिक उसमें काम होता है, उसके थ्रू वो खोजते हैं प्लेसेस। वहाँ पे भी आप इसे देख सकते हो। लाइक आपको सिर्फ नाम याद रखना है, एरियल फोटोग्राफी हो गया, मरीन आर्कियोलॉजी हो गया, मैग्नेटिक सर्वे हो गया, फिर आपका केमिकल एनालिसिस ऑफ सॉइल हो गया, सॉइल के थ्रू पता करते हैं, detection of anomalies in sub soil, then prospection by acoustic और सेस्मिक मेथड। ये छः नाम याद कर लेना, बस डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन देख लो, यहाँ पे पूछा गया है Pre-history को एक्सप्लेन कीजिए, Pre-history प्रोटो हिस्ट्री के बारे में डिफरेंस बताइए। What is an artefact, list the step of archaeological research जो हमने अभी पढ़ा, और how is field of archaeology progressed in recent time. तो पहले क्या होता था, लोग अंदाजे ही किसी एक जगह को ले लेते थे, सेलेक्ट कर लेते थे कि चलो इस जगह पे हमें खुदाई करनी है, देखते हैं क्या मिलता है। बट अब क्या है, ये इतनी सारी जो एरियल फोटोग्राफी, मरीन आर्कियोलॉजी हमने बताया।
यस, तो अभी के टाइम में आर्कियोलॉजी कैसे डेवलप की है, कौन कौन से प्रोसेस अब जा कर के यूज़ होने लगे हैं, तो उसे आप यहाँ पे देख लेना। वही नेमिंग लिखना है बस। डेटिंग मेथड इन आर्कियोलॉजी, हाँ अब हम जो डेटिंग मेथड है, कुछ जो हमें आर्टिफैक्ट मिलता है उसका हम डेटिंग करते हैं, ठीक है। मान लो हमें एक हड्डी मिली है या एक स्केलेटन मिला है, किसी का ढांचा मिला है, किसी जानवर का, किसी इंसान कोई ढांचा मिला है, तो उसका हम डेट पता करने की कोशिश करते हैं कि कितना पुराना है, कितने साल पुराना है, किसका है। तो ये सारी चीज़ों में यहाँ पे डेंड्रोक्रोनोलॉजी हम यूज़ करते हैं। लाइक डेंड्रोक्रोनोलॉजी मतलब हो गया, सिंपल वे में मैं आपको बता दूँ कि लाइक एक पेड़ कटा है, ठीक है, तो पेड़ के जो तना है उसमें कितने रिंग्स हैं, जितने ज़्यादा रिंग होंगे उतना पुराना वो पेड़ होगा, उतना ज़्यादा उसमें एविडेंस मिलेगा। तो इस वाले जो इसके थ्रू जो पता करते हैं ट्रीज़ वगैरह को लेकर के, तो ये डेंड्रोक्रोनोलॉजी हो गई। देन रेडियो कार्बन डेटिंग जो अभी तक बहुत सबसे ज़्यादा यूज़ होती है अभी के टाइम में कार्बन कंटेंट को पता करके, ये रेडियो कार्बन डेटिंग हो गया। देन पोटेशियम आर्गन डेटिंग हो गया, देन पैलियोमैग्नेटिज्म हो गया, उसके बाद आपका होता है एक थर्मोल्यूमिनेसेंस। ओके, तो ये आपके टोटल तीन या चार नाम दिए हुए हैं, इनमें से सिर्फ दो आपको ध्यान में रखना। लाइक डेंड्रोक्रोनोलॉजी आएगा तो आपको याद रहेगा कि पेड़ के तने में जितने रिंग्स होते हैं वो उतना पुराना होता है, ये डेंड्रोक्रोनोलॉजी याद रखना। एक रेडियो कार्बन डेटिंग देख लेना और पोटेशियम आर्गन डेटिंग, ये दोनों को थोड़ा सा पढ़ लेना कि क्या होता है, वो एक्सप्लेन करने के लिए आ सकता है दस मार्क्स वाले क्वेश्चन में, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ पे क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, इसके बस क्वेश्चन को देख लेना और कुछ करना नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आता है व्हाट इज़ एंथ्रोपोलॉजी। तो आर्कियोलॉजी में क्या होता है,
आर्कियोलॉजी में सिंपली हमें जो सामान ज़मीन के अंदर से मिलता है उसके ऊपर हम स्टडी करते हैं और रिसर्च करते हैं। लेकिन एंथ्रोपोलॉजी में हम ओवरऑल जो है उसके बायोलॉजिकल, फिजिकल, सोशल, कल्चरल सारी चीज़ों को पढ़ते हैं। इसे मैं एक नॉर्मल भाषा में अगर बताऊं तो पुराने ज़माने के इंसान कैसे रहते थे, क्या खाते थे, क्या पीते थे, कैसे बात करते थे, कैसे वो हंटिंग करते थे, ये सारी चीज़ों की जो स्टडी है ओवरऑल, वो कैसे मतलब आ, किसको वर्शिप करते थे, आ, कुछ उनके डीटीज़ थे, कोई उनके भगवान थे या नहीं थे, फैमिली कैसे मैनेज करते थे, कैसे वो बोलना सीखें, ये सारी चीज़ें मतलब टोटल बायोलॉजिकल मतलब कैसे डेवलपमेंट हो रहा है बॉडी के अंदर, कैसे इंसान जो है वो चार पैरों की जगह पे दो पैरों पे खड़ा हो गया, कैसे चलने लगा, ये सब बायोलॉजिकल में आ जाता है। कल्चरल में आता है कि कैसे वो अपने कल्चर को डेवलप कर रहा है, जंगली से वो धीरे धीरे कैसे इंसान में बदल रहा है। सोशल आ गया कि घर परिवार को लेकर के कैसे वो चल रहा है, इंसान क्या काम कर रहा है, कैसे फैमिली चल रही है, सोशल में आ गया। और लिंग्विस्टिक में आ गया लाइक कि वो कैसे बोलना सीखा, कैसे बोलना सीखा, कैसे लिखना सीखा, कैसे एक दूसरे से उसका कम्युनिकेशन स्टार्ट हुआ। तो ये सारी चीज़ें हम लाइक आपके जो एंथ्रोपोलॉजी है इसमें पढ़ते हैं। और आर्कियोलॉजी भी जो है वो एंथ्रोलॉजी का सॉरी एंथ्रोपोलॉजी का एक पार्ट है। तो एंथ्रोपोलॉजी के चार डिवीज़न है। सबसे पहला है बायोलॉजिकल और फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी। बायोलॉजिकल जहाँ भी लिखा हुआ मिले मतलब कि बायोलॉजी से रिलेटेड होगा वो। बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी के फिर फर्दर तीन और पॉइंट्स है, ह्यूमन बायोलॉजी, प्राइमेटोलॉजी और पैलियो एंथ्रोपोलॉजी। बस इसका नाम याद रखना, ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। बायोलॉजिकल मतलब ह्यूमन के बायोलॉजी से रिलेटेड, ये एक पार्ट हो गया एंथ्रोपोलॉजी का। कल्चरल, सोशियो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी मैंने बता दिया, उसकी सोसाइटीज़ ऑल ओवर वर्ल्ड जो है उससे रिलेटेड हो गया। लिंग्विस्टिक हो गया लैंग्वेज के थ्रू जो वो बात करता था, कैसे कम्युनिकेशन होता था। अभी भी आजकल के भी ट्राइब्स में जो पुराने जंगल में रहने वाले ट्राइब्स हैं वो वो कैसे क्या बात करते हैं, उनका लैंग्वेज हमारे लैंग्वेज से डिफरेंस कैसा है, तो ये सारी चीज़ें एंथ्रोपोलॉजी में स्टडी की जाती हैं। और आर्कियोलॉजी भी एंथ्रोपोलॉजी का एक पार्ट है, ये याद रखना आप, ठीक है। और ये हो गया आपका समरी आ गया। समरी पढ़ लोगे तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि इस चैप्टर में आपको क्या पढ़ना है। पढ़ने के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, Pre-history देख लेना, प्रोटो हिस्ट्री देख लेना, दोनों को डिफरेंस लिखने भी आएगा तो आप लिख दोगे। फिर आप आर्कियोलॉजी को पढ़ लेना, आर्कियोलॉजी के क्या क्या स्टेप्स हैं वो पढ़ लेना। देन कौन कौन से नए अभी प्रोग्रेस्ड जो मेथड्स है कौन कौन से यूज़ हो रहे हैं आर्कियोलॉजी में, लाइक वो एरियल फोटोग्राफी, मरीन आर्कियोलॉजी, ये सारी पॉइंट्स को याद कर लेना। डेटिंग मेथड देख लेना दो तीन बस, जैसे रेडियो कार्बन डेटिंग देख लेना, पोटेशियम आर्गन डेटिंग देख लेना, डेंड्रोक्रोनोलॉजी तो मैंने पहले ही बता दिया, थर्मोल्यूमिनेसेंस या जो भी है उन्हें एक बार एक एक लाइन का उनका डेफिनेशन देख लेना।
समझ जाना कि क्या है ताकि आप उसे बाद में बना के लिख सको। फिर एंथ्रोपोलॉजी पढ़ लेना, एंथ्रोपोलॉजी क्या है और एंथ्रोपोलॉजी के कितने पार्ट है, चार पार्ट में डिवाइडेड है, वो सारी को देख लेना बस। और इसमें करने का कुछ नहीं है, तो चैप्टर वन आपका यहीं पे ख़त्म हो जाता है। चैप्टर टू मैं कोशिश करूँगी कि कल मैं चैप्टर टू और चैप्टर थ्री दोनों अपलोड कर दूँ। एक्चुअली मैं रिवीजन कर रही हूँ, इसलिए रिवीजन के थ्रू ही मैं यहाँ पे आपको वीडियो बना करके दिखा दे रही हूँ। ओके, और यहाँ पे कुछ इस वाले पीडीएफ में हाईलाइट वगैरह किया हुआ नहीं है, तो आप जब पढ़ोगे तो आप अपने से हाईलाइट कर लेना और छोटे-मोटे जो हैं वो आ, नोट्स वगैरह बना लेना। और अगर मेरे नोट्स बन जाएंगे रफ़ वाले, रिवीजन वाले, तो मैं उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, ड्राइव में अपने नोट्स को अपलोड कर दूँगी, वहाँ से जा कर के क्विक रिवीजन के लिए आप उसे यूज़ कर सकते हो। अच्छा, मेनली ये ज़्यादा डिटेल में नोट्स नहीं होंगे, अभी मैं रिवीजन कर रही हूँ, वही वाले जो जो भी चीज़ें पॉइंट्स मैं लिखूँगी वही मैं अपलोड कर दूँगी आप लोगों के हेल्प के लिए। और so thanks for watching, next chapter के लिए हम कल मिलते हैं। Bye bye.